साहिल पे पहुँचने से इनकार किसे है? अरे साहिल पे पहुँचने से इनकार किसे है? लेकिन तूफानों से लड़ने का मज़ा ही कुछ और है। कहते हैं कहते हैं कि किस्मत खुदा लिखता है, कहते हैं कि किस्मत खुदा लिखता है, लेकिन उसे मिटा कर खुद लिखने का मज़ा ही कुछ और है। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Operation vijay में। दोस्तों मैं हूं akhilesh yadav। आज का टॉपिक बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है अर्थमेटिक में, एकदम कंसंट्रेट होकर समझिएगा दोस्तों। जैसे आपने देखा होगा कि नंबर में जैसे तीन पाँच छः सात में कि कौन बड़ा है कौन छोटा है, या माइनस में दे दे तो उस तरह आपसे अगर साधारण में पूछे तो आप बड़ा और छोटा आसानी से बता सकते हैं। लेकिन अगर इस तरह दे दे कि under root five minus under root three, फिर जो है under root five seven minus under root five, under root nine minus under root seven, फिर जो है under root eleven minus under root nine में sabse bada कौन है sabse chota कौन है, या आरोही या अवरोही क्रम में कह दे लिखने के लिए, तब कैसे करेंगे। तो एकदम कंसंट्रेट होकर समझिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए कि आने वाले वीडियो का notification आपको मिलता रहे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक चीज़ होता है कि पहले यहाँ पे यहाँ पे ये जो नंबर है दिया है ना, इनका अंतर ले लेते हैं। ये इसका अंतर इसका अंतर कितना आएगा दो, और यहाँ पर भी कितने का अंतर दो, सात और पाँच का अंतर दो आएगा ना, और नौ और सात का अंतर कितने का दो, और ग्यारह और नौ का अंतर कितने का दो। जब अंतर जब अंतर जो है सबका बराबर आए, दो ही नहीं, यहाँ पे चार आ रहा है तो सबका अंतर अगर चार आ रहा है, यहाँ पे तीन आ रहा है तो सबका अंतर अगर तीन आए तो क्या करते हैं, और माइनस में दिया रहे तो जो नंबर जो नंबर दिखने में sabse chota है वही sabse bada होगा, और जो दिखने में sabse bada है वही sabse chota होगा। वही कहावत है ना कि देखन में छोटा लगे घाव करे गंभीर। तो यहाँ पे देखिए, देखने में जो sabse chota रहेगा वही sabse bada है, तो लेकिन क-, ये कंडीशन है यहाँ पे कि ये माइनस में जुड़ा रहे, ठीक ना। तो देखिए sabse chota इन सब में नंबर में कौन दिख रहा है, कहेंगे मास्टर ये under root five minus under root three दिख रहा है, तो यही sabse bada हो जाएगा, sabse bada नंबर कहलाएगा। और sabse chota कौन होगा, जो देखने में sabse bada होगा। ये देखिए दोस्तों, ये minus under root eleven minus under root nine, ये सबसे, sabse chota नंबर होगा। ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। आई बात समझ में? इस, इस, ये sabse chota होगा, इससे बड़ा ये होगा, इससे बड़ा ये होगा, और sabse bada की बात करें तो ये होगा। यहाँ पे पूछा था कि sabse bada कौन है, तो ये sabse bada ऑप्शन कौन सा है, ये वाला ऑप्शन। समझ में आ गया। अगर आप यहाँ पे ये भी पूछ सकते कि मास्टर बताइए अगर प्लस में जुड़ा रहे तब क्या करेंगे, तो देखिए दोस्तों प्लस का एकदम आसान है, सिंपल, इसी में आप समझ लेंगे कि कौन sabse bada है और छोटा है। देखिए अगर यहाँ पे यहाँ पे अगर यहीं पे प्लस दिया रहे, ठीक, प्लस रहे, सिंपल सा, तो आसानी से चीज़ समझ सकते हैं कि जो प्लस वाला दिया है, जो सबसे बड़ा रहेगा वही सबसे बड़ा होगा, और जो सबसे देखने में छोटा रहेगा वो सबसे छोटा होगा। वो सिंपल सा है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन माइनस में कह दे, बताइए कि माइनस में 99 बड़ा है कि माइनस में दो बड़ा है? कहेंगे मास्टर माइन, माइनस में जो है sabse chota नंबर सबसे बड़ा होता है असल में, तो ये जो है माइनस में अगर रहे तो ये सबसे बड़ा कहलाएगा और ये sabse chota कहलाएगा। वही हमने यहाँ पे आपको समझाया था। लेकिन प्लस रहे तो देखने में कौन सबसे बड़ा है? कहेंगे मास्टर ये बड़ा है तो ये छोटा, उसी तरह इसमें है, देखने में कौन सबसे बड़ा है? ये है तो ये सबसे बड़ा होगा और ये sabse chota होगा। समझ में आ गया? चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। हम लोग सामने ये नंबर दिया है, अंडर रूट में है और बीच में प्लस दिया है। तो यहाँ पे अगर यहाँ पे एक चीज़ अगले में हमने बताया था कि जब अंतर जो है दोनों का सभी का अंतर बराबर रहे तो वहाँ पे आप आसानी से लगा सकते थे। लेकिन क्या यहाँ पे अंतर बराबर है? यहाँ पे देखेंगे अंतर तो तीन का अंतर आ रहा है, यहाँ पे देखेंगे तो कितने का अंतर आ रहा है, छः तीन तीन का अंतर आ रहा है। लेकिन सॉरी, मान लीजिए कि यहाँ पे तीन का अंतर ना देके यहाँ पे मान लीजिए कि चार का अंतर दे दे, यानी पाँच हो जाए, यहाँ पे चार का अंतर आ रहा है और यहाँ पे कितने का, तीन का अंतर, और यहाँ पे देखेंगे तो बारह का अंतर आ रहा है। सत्रह और पाँच का अंतर लेंगे तो बारह का आएगा कि नहीं? तो यहाँ पे देखिए क्या अंतर सभी का बराबर दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। तो उस कंडीशन में क्या करेंगे कि ये जो नंबर दिया है ना दोस्तों, दो नंबर दिए हैं ना अंडर रूट में, तो इन्हीं का आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कितना आएगा? कहेंगे मास्टर आठ पच्चे चालीस आएगा, और इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे नौ पच्चे पैंतालीस आएगा, और इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ तीस आएगा, और इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो सत्रह पच्चे पचासी आएगा। अब यहाँ पे देखिए ये आपको एकदम एक्यूरेट नंबर दिख रहा है, एकदम दिख रहा है। तो यहाँ पे बताइए कि इन सभी में sabse chota नंबर कौन है? कहेंगे मास्टर ये चालीस sabse chota है, तो ये, ये किसका मान है? Under root eight minus plus under root five, तो यही सबसे, sabse chota होगा। बस एक लाइन का कॉन्सेप्ट है, बस समझ लीजिए। समझ गए कि नहीं? ये पहले इन सभी का मल्टीप्लाई कर लीजिए, कोई भी अंतर आए डजन मैटर, कोई मतलब नहीं। यहाँ पे प्लस पे होना चाहिए तो दोनों का मल्टीप्लाई कर लीजिए, जो sabse chota नंबर रहेगा वही सबसे fraction जो है sabse chota होगा अंडर रूट वाली संख्या। और सबसे बड़ा के बात करें तो देखिए सबसे बड़ा नंबर कौन है, एक सौ तीस, तो ये इसका नंबर है तो ये सबसे बड़ा होगा।
क्लियर हो गई सारी चीज़ें। चलते हैं कुछ और क्वेश्चनों को देखते हैं। ये सारे क्वेश्चन जो है सीजीएल या ग्रुप डी के आए हुए क्वेश्चन हम बता रहे हैं। हमने ये क्वेश्चन cgl mains का आया हुआ क्वेश्चन है। ए बराबर under root eight minus under root seven, B बराबर under root seven minus under root six है तथा सी बराबर under root six minus under root five है। तो इसमें से कौन सा विकल्प आपको सही है वही आपसे पूछा है। तो देखिए हमने आपको बताया कि अगर माइनस में रहे तो इनका सभी का अंतर लेते हैं। यहाँ पे अंतर लेंगे तो कितना आएगा, एक का आएगा, और यहाँ पे भी एक का, और यहाँ पर भी ये अंतर एक का, यानी सभी का अंतर बराबर है। ठीक, तो माइनस में रहे तो देखने में जो नंबर sabse chota होता है असल में वही sabse bada होता है, और देखने में जो नंबर sabse bada होता है असल में वही छोटा होता है। कब? जब माइनस में सभी जगह लगा हो। तो देखिए देखने में sabse bada कौन है, कहेंगे मास्टर देखने में sabse bada तो ये लिख दिख रहा है, यानी ए, यही sabse chota होगा। तो इससे फिर बड़ा कौन होगा, तो देखने में दूसरा sabse bada कौन है, कहेंगे मास्टर ये देखने में दूसरा sabse bada है तो ये होगा। फिर sabse bada कौन होगा, जो देखने में sabse chota होगा, ये यानी सी। कौन सा ऑप्शन दे रहा है कि A less than B less than C, ये देखिए A less than B less than C, यही ऑप्शन तीसरा आपका दे रहा है। तो आप इस तरह लगा सकते हैं आरोही और अवरोही क्रम में। समझ में आ गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे हम लोग। आपके सामने अगर इस तरह दे दे कि sabse bada कौन है और sabse chota कौन है, तो सिंपल सा हमने इस पर वीडियो बनाया है एक अकेले से, नहीं देखें तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं। लेकिन यहाँ पे अगर इस तरह आपसे दे तो कौन sabse chota पूछा है तो कैसे निकालेंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे ये जो अंडर रूट का अर्थ होता है ना, जैसे कि अगर अंडर रूट लगा रहे और कुछ नहीं लगा रहे तो इसका होता है कि इस अंडर रूट थ्री का वर्गमूल निकालना है, तो इसका अर्थ होता है कि तीन के पावर में वन बाई टू हो जाता है जब ये अंडर रूट हटता है। अगर इस तरह दिया रहे कि अंडर रूट फाइव फिर यहाँ पे सिक्स रहे तो इसका अर्थ हो जाएगा कि सिक्स के पावर में ये फाइव जो है वन बाई के रूप में हो जाएगा, सिक्स का पावर में वन बाई फाइव। चीज़ें समझ गए। अब यहाँ पे आपको समझना जो है यहाँ पे समझिए। अब बारह को देखिए इसका सिक्स रूट निकालना है तो बारह के पावर में वन बाई सिक्स कर लेंगे। और देखिए इसको क्या करेंगे, चार के पावर में वन बाई थ्री कर लेंगे, ठीक। और यहाँ पे देखिए चार के पावर में ये फोर जो है वन बाई के रूप में चला जाएगा। और यहाँ पे देखिए कुछ नहीं है तो ये इसका वर्गमूल निकालना है, यानी कि तीन के पावर में वन बाई टू हो जाएगा। अब देखिए ये जो नंबर वन बाई में आए हैं ना, छः आया है, तीन आया है, चार आया है, दो आया है, इन्हीं सभी का एलसीएम ले लीजिए। क्या ले लीजिए, एलसीएम। तो सबका एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, कहेंगे मास्टर बारह आएगा। ये जो बारह आया है ना दोस्तों, इसी ऊपर में मल्टीप्लाई कर दीजिए सब में, सब में।
सभी का एलसीएम लिए हैं तो सब में मल्टीप्लाई कर दी। ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि ये अंडर रूट हटाने के लिए तो हमें समझ में आ जाएगा, जब एकदम पूर्ण संख्या में आ जाएगी तो हम आसानी से पता कर लेंगे कौन बड़ा है कौन छोटा है। देखिए छः दूना बारह और तीन चौके बारह और चार तिहाई बारह और देखिए दो छक्का बारह। अब देखिए दो के पावर, अरे बारह के पावर में दो हो गया तो बारह के पावर में दो का अर्थ क्या हो गया? एक सौ चौवालीस। और चार के पावर में चार का अर्थ क्या हो जाएगा? दो सौ छप्पन होगा। चार चौके सोलह चौके चौंसठ चौके दो सौ छप्पन होगा। और यहाँ पे देखिए चार के पावर में तीन का अर्थ क्या होगा? चार चौके सोलह चौके चौंसठ होगा। और चार के पावर में, अरे तीन के पावर में छः का अर्थ क्या होगा? सात सौ उनतीस होगा। आप समझ में आ गया? अब बताइए इसमें sabse chota कौन नंबर दिख रहा है? कहेंगे मास्टर चौंसठ जो है sabse chota है, तो ये किसका मान आया है? कहेंगे कि ये जो है इसका मान आया है, यानी कि इसका मान आया है, तो ये sabse chota नंबर हो जाएगा, sabse chota. समझ में आ गया? sabse chota कौन है? नहीं ऊपर दिख रहा है तो यहाँ पे देख लीजिए, ये sabse chota हो जाएगा। और sabse bada कौन हो जाएगा? sabse bada इसमें नंबर कौन दिख रहा है? ये दिख रहा है, तो ये किसका मान आया है? अंडर रूट थ्री का, तो ये sabse bada हो जाएगा। अगर आरोही अवरोही में सजाने के लिए बोल दे तो यहाँ पे आप सजा भी सकते हैं इन्हीं नंबरों के इशारे से। समझ में आ गया? sabse chota पहले इसको रखेंगे, इससे बड़ा कौन है ये रखेंगे, फिर इससे बड़ा कौन है ये, और सबसे बड़े वाले को इस तरह। क्लियर हो गया? चलते हैं अगले क्वेश्चन पे हम लोग। तो अगर इस तरह दे दे, ये इसका अर्थ होता है कि अगर देखिए ये दो तरीके से होता है, एक अगर ये अंडर रूट थ्री, ये देखिए ये इसका अंदर रहे, ये थ्री जब इसके अंदर रहे और यहाँ पे फोर रहे, तो इसका अर्थ होता है कि फोर का क्यूब रूट निकालना है। अगर यहाँ पे अगर थ्री फिर इस तरह जो है फोर रहे तो इसका अर्थ होता है कि अंडर रूट फोर जो है तीन बार प्रयोग किया गया है। बा-, ये बात समझ में, जैसे under root four plus under root four plus under root four, अगर इसको लिखना हो अगर एक एक बार में तो तीन अंडर रूट फोर लिखेंगे, इसको इस तरह लिखेंगे। आ, समझ गए कि नहीं? कंफ्यूज मत होइएगा, ये दूसरी चीज़ होती है, ये दूसरा चीज़ होता है। तो यहाँ पे यही चीज़ जो है यहाँ पे इसका प्रयोग किया गया है। तो इसमें अगर आपसे पूछे मेरे राजा की कौन बड़ा है तो क्या करेंगे? देखिए आपको दिखने में लग रहा है आसानी से बता देंगे, ये यहाँ पे बता दें, कुछ लोगों को नहीं पता होगा। देखिए ये इसका, ये अंडर रूट टू है, फिर ये तीन है, ये अंडर रूट थ्री है, फिर फाइव है, यहाँ पे अंडर रूट फोर है, फिर सेवन है। और यहाँ पे क्या है, इसको तोड़ेंगे तो क्या आएगा, आठ गुणे में अंडर रूट नाइन का होल स्क्वायर है, तो इसका निकालेंगे वर्गमूल करेंगे तो तीन आएगा, तो आठ त्रिका चौबीस होगा। और यहाँ पे करेंगे तो सात गुणे में इसका वर्गमूल निकालेंगे तो दो आएगा, सात दूना चौदह। और बाकी इन सभी का करेंगे तो ये पॉइंट में चले जाएंगे या किसी और चीज़ में चले गए जाएंगे। लेकिन यहाँ पे बताइए sabse bada नंबर कौन दिख रहा है, ये, तो ये किसका मान है, ये इसका आठ अंडर रूट नाइन का, ये ही sabse bada हो जाएगा, सबसे बड़ा हो जाएगा। आई बात समझ में? न कंफ्यूजन होता, अभी नहीं बताए थे कि अंडर रूट है तो इसका वन बाई टू करके निकालेंगे तो तब भी आपको sabse bada यही यही दिखेगा। यहाँ पे आसानी से कुछ सेकंडों में आप बता सकते हैं। समझ में आ गया? तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए कि आने वाले वीडियो का notification आपको मिलता रहे। कैसी लगी वीडियो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगे तो दोस्तों के बीच में शेयर करिएगा और लाइक करिएगा। ठीक, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।